बड़ी खबर कानपूर से आरी जहां कल्यानपूर श्वेत्र के प्रात्मिक स्वास केंद्र से बच्चा हुआ चोरी ग्राम चिते पूर्थाना सचेंडी का है पिड़त परिवार महेश्कमार अपनी पत्नी सुष्मा देवी को बच्चा घर पर ही पैदा होने की बाद पत्नी सुष्मा देवी को ही अचानक दर्द के कारण परिवार वाले कल सुष्वा साथ बज़े कल्यानपूर प्रात्मिक स्वास केंद्र लेकर पहुंचे और भर्टी कर राया और भगल कि बैड में लेटी महिला आज सुबह 6 बजे बच्चे को तहलाने का जहासा देकर हुई परार पुलीस सेसे टीवी की मदद से कर रही चान पिन कानपुर अगर से समादता अलग भदोरिया खिर नमस्कार आप सभी का बंदे भाद नियुद में स्वागत है कल्यानपुर से साथ बजे एक अग्यात मैला ने एक नौजास्स को किया चोड़ी और यह हैं की माता जी नमस्कार आपका नाम क्या है सुस्मा देवी और आपकल यहां कितने टाइम आई थी साड़े साथ बजे क्या प्रॉब्लम हो गई थी पेट में दिक्कत हो गई थी तो आप यहां साथ बजे साथ बजे से आड़े से अट-बीस पर यहां एडमेड हो गए उसके बाद आप दिन भर यहीं रहे जी से रात में जो आपके फैमिली वाले थे वह कहां पर थी यहीं मेरे मैं ममी थी तू यहीं पर थी साथ में सब लोग सो गया होंगे कोई नहीं सो रहा ता जग रह तो आप कैसे जान पाएं कि मेरा बच्चा कोई ले गया जब अमका लाए थे यहां पर तो इस वाले बेड में पहले से ही थी और एक-दो बार मतलब बच्चों को खिला रही थी और फिर एक-दो बार ले भी गई यह तो सुबह सो रही थी तो लड़की उस हाथ जगाया जब पांच मिनट बाद और उसका कहीं पता नहीं लगा नहीं पता चला बार तक देखा गेट सड़क बार तक अब आप क्या चाहते हैं अवारी लड़की बच्चा चाहिए में ले हैं उसको हमारे सामने लाया जाए उसको उसको अमसे बने गा पुलिस क्या स्वासन दिया है जब आएगी मतलब हमें हमारे सामने आए कि हम क्या करना चाहेते हैं आई जो CC TV पुठेट चेक हुए हैं इसमें कुछ पता लगा क्या मैमला है मैं कहां की और थे कोई जानकारी नहीं मिली है कि यह कहां की महिला है कहां की नहीं है और यह मतलब आई है और बच्चा लेकर चली गई है यह वदाई है जो डॉक्ट यह यहां एडमिर थी इसका यहां का कोई रिकार्ड तो होगा स्पताल के पास कोई खंगाला गया है इसके डिलेवरी हुई थी और यह पहले से भी थी उसी के साथ में जो लेडिश थी बच्चे ले गई है यह उसके साथ में पहले से ही थी मैंने सोचा उसका कोई रिलेशन का है इसलिए मैंने उससे कुछ नहीं बोला वो पेसंड सामके ही निकल गया चुट्टी हो गई थी फि